बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Limit of a function. हमने चैप्टर वन में पहले फंक्शंस को डिस्कस किया था, अब हम Limits of function को डिस्कस करेंगे। Limit of functions को डिस्कस करने से पहले हम थोड़ा सा बात करेंगे x अप्रोचेस टू ज़ीरो और x अप्रोचेस टू infinity कब कब होता है, ठीक है। पहले हम बात करेंगे x अप्रोचेस टू ज़ीरो। पहले हम इसकी बात करेंगे, इसको ऐसे लिखते हैं x अप्रोचेस टू ज़ीरो, या हम इसको कहते हैं x टेंड्स टू ज़ीरो, ठीक है। अच्छा, फ़र्ज़ करें हमारे पास x कोई एक वेरिएबल है, अगर हम ऐसे लिखते हैं one over two, one over four, one over eight, one over sixteen, hundred, मतलब सो ऑनवर्ड ऐसे हम लिखते जाते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि आप जैसे जैसे डिनोमिनेटर में वैल्यू इंक्रीज करते जाएंगे आंसर आपका स्मॉल आता जाएगा, ठीक है, ये याद रखना है हमेशा। फ़र्ज़ करें हम इसको ऐसे इंक्रीज करते जाते हैं डिनोमिनेटर में values one over eight, one over sixteen and continue one over two power n. अब यहाँ पे अगर हम एन की वैल्यू इंक्रीज करते जाएंगे तो हमारे पास जो एक्स है उसका मतलब आंसर जो हमारा है वो डिक्रीज होता जाएगा, ठीक है। अगर हम ये एन जो है इसको वेरी लार्ज कर लें, वेरी लार्ज प्लस infinity कह लें, तो हमारे पास जो आंसर होगा वो ज़ीरो आ जाएगा। देखें अगर मैं इसको इंक्रीज करता जाता हूँ तो ये हमारा आंसर कम होता जाता है, पॉइंट्स में आता जाता है, zero point one, zero point zero zero one, zero point zero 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 one, मतलब ऐसे आंसर आएंगे। आप जो जो आगे जाते जाएंगे जाते जाएंगे आपका आंसर कम होता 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 अप्रॉक्सीमेट ज़ीरो को अप्रोच करेगा। ज़ीरो को अप्रोच करने का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि वो ज़ीरो होगा, ठीक है। तो हम कहते हैं जी कि एक्स अप्रोचेस टू ज़ीरो या एक्स टेंड्स टू ज़ीरो, ठीक है। मैं फिर से बता दूँ, बता देता हूँ, इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं होता कि एक्स ज़ीरो है, ठीक है। ये अप्रोच करता है ज़ीरो को, एग्जैक्ट ज़ीरो नहीं होता, ज़ीरो के करीब तरीन कह लें। इसी तरह अगर मैं बात करता हूँ इसकी कि एक्स अप्रोचेस टू infinity, ये कब होगा? देखें जैसे जैसे यहाँ पे हम डिनोमिनेटर में वैल्यू इंक्रीज कर रहे थे, इधर मैं ऐसे लिख लेता हूँ ten, ten square, ten cube, ten four power, आप इंक्रीज करते जाएं टेन एक्सपोनेंट एन। देखिए मैंने यहाँ पे टेन लिखा, टेन की पावर मैंने टू लिखी तो ये इंक्रीज हो गया, फिर मैंने पावर थ्री लिखी इंक्रीज हो गया, टेन लिखी तो और इंक्रीज हो गया। जब मैं टेन की पावर एन लिखूंगा तो ये मेरे पास जैसे जैसे एन की वैल्यू इंक्रीज करती जाएगी मेरे पास आंसर भी इंक्रीज करता जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि आप जब इसको आगे जाते जाएंगे जाते जाएंगे तो जो एक्स की वैल्यू होगी वो infinity को अप्रोच करेगी, प्लस infinity को, ठीक है, वेरी लार्ज ऐसे कह लें। तो ये दो टर्म्स थी, एक थी एक्स अप्रोचेस टू ज़ीरो और एक है एक्स अप्रोचेस टू infinity, इसकी बात हमने करनी थी। अब मैं आपको एक एग्जांपल से थोड़ा सा बताता हूँ कि अप्रोच का मतलब क्या होता है।
देखें, उससे पहले अप्रोच को मैं अगर सादा से अल्फाज में बयान करूं तो हम अक्सर अक्सर औकात किसी भी बड़े आदमी से या किसी ऑफिसर से मिलने के लिए हम हमारी क्योंकि हम उसके उससे नहीं जान पहचान होती ना, तो हमने कोई काम हो या वैसे उससे कोई, तो हम कहते हैं यार आपकी फ़लाँ बंदे तक अप्रोच है, मतलब हम किसी को ढूंढते हैं या उसके दाएं साइड से या बाएं साइड से, ठीक है ना, मतलब उसके दाएं बाएं से हम कोई ऐसा बंदा ढूंढते हैं जो उसको अप्रोच करता होता है, ठीक है ना। हम कहते हैं यार आप उस बंदे तक अगर हमारा काम करवा दो, तो फिर हम उसको दाएं बाएं से अप्रोच करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे यही वो चीज़ है, अप्रोच करना एग्जैक्ट वो बंदा नहीं होता, लेकिन हम उसके दाएं बाएं से किसी को अप्रोच कर रहे होते हैं। देखें ये हमारे पास एक रियल लाइन है, हम इसके ऊपर नंबर शो कर लेते हैं, जैसे ये one two three four five six minus one minus two minus three minus four minus five. For example मैं यहाँ पे टू की बात करता हूँ, मैं कहता हूँ एक्स अप्रोचेज टू टू जब कैसे होगा, ये देखें ये हम टू की बात करते हैं। अगर मैं टू से थोड़ा सा आगे जाऊँ यहाँ पे कहीं पे, तो ये two point zero one, two point zero two, two point something कुछ भी हो सकता है पॉइंट में। और अगर मैं इसे थोड़ा सा पीछे जाके बात करूँ टू से, मतलब इसके लेफ्ट साइड पे बात करूँ, तो ये one point nine nine, one point nine eight, one point nine seven, इस तरह से कुछ भी वैल्यू हो सकती है। तो हम क्या करते हैं, देखें हम राउंड ऑफ करके अगर ये वैल्यू दी गई हो तो उसको भी टू लिखते हैं, और वन पॉइंट नाइन नाइन दी गई हो वैल्यू तो उसको भी टू लिखते हैं। अगर हमें टू पॉइंट ज़ीरो वन वैल्यू दी गई हो तो हम उसके राइट साइड से अप्रोच कर रहे होते हैं, और अगर वन पॉइंट नाइन नाइन वैल्यू दी गई हो तो हम टू को लेफ्ट साइड से अप्रोच कर रहे होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक मैं यहाँ पे एग्जांपल लिख के बताता हूँ। यहाँ पे मेरे पास फंक्शन है जी एक्स क्यूब, मुझे एक्स की वैल्यू अगर वन पॉइंट नाइन नाइन दी गई है या मुझे एक्स की वैल्यू टू पॉइंट ज़ीरो वन दी गई है, इन दोनों सूरतों में मैं क्या करता हूँ, मैं एक्स की वैल्यू राउंड ऑफ करके टू लिख लेता हूँ, ठीक है, मतलब टू को अप्रोच कर रही है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे f of two, two cube, तो एफ ऑफ टू आ जाएगा एट। हम कहते हैं कि जब when x approaches to two then f x approaches to eight, तो जब हमारे पास एक्स टू को अप्रोच करेगा तो जो फंक्शन होगा वो एट को अप्रोच करेगा, ठीक है। इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं होता कि यहाँ पे एक्स की वैल्यू टू है और यहाँ पे एफ एक्स की वैल्यू एट है, ठीक है। अब हम डेफिनेशन पे आते हैं इसकी। हम यहाँ पे लिमिट की डेफिनेशन को डिस्कस करेंगे। लिमिट की डेफिनेशन काफ़ी हद तक मैंने एक्सप्लेन भी कर दी, लिखा हुआ है जी, let a function f of x be defined in an open interval near the number a, need not at a. वो कहता है कि एक ओपन इंटरवल पे हमें फंक्शन डिफाइन है ए के करीब तरीन कहीं पे। जैसे मैंने टू की एग्जांपल लिखी थी यहाँ पे, तो आप टू को आप कह सकते हैं ए भी कह सकते हैं। तो वो कहता है ए के करीब तरीन कहीं पे भी है, नीड नॉट एट ए, वो ए नहीं होगा। फिर कहता है if as x approaches to a from both left and right side of a, f of x approaches a specific number L, then L is called the limit of function f x as x approaches to a.
ठीक है। तो ये देखें, मैं आपको एग्जांपल से थोड़ा सा डेफिनेशन को साथ एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले ये फर्ज कर लें यहाँ पे ए है टू की जगह पे, तो मैंने यही कहा था कि ए जो है वो अप्रोच करेगा from right side and left side, लेकिन वो मैंने ये भी कहा था कि टू मतलब वो ए नहीं वैल्यू होगी। यहाँ पे देखें ना, एक्स अप्रोच करेगा ए को but x not equal to a, ठीक है। और ये बोथ साइड लेफ्ट और राइट दोनों साइड से डिफाइन होना चाहिए। इसके बाद हमने ये बात की थी, ये देखें लिखा हुआ है as x approaches to a from both left and right side. यहाँ पे देखिए मैंने लिखा as x approaches to two then function of two approaches to eight. यहाँ पे एफ ऑफ टू की वैल्यू एट को अप्रोच करेगी, तो यहाँ पे देखें एफ ऑफ एक्स अप्रोच करेगा स्पेसिफिक नंबर एल। एल यहाँ पे मतलब कोई भी एक नंबर स्पेसिफिक, जैसे यहाँ पे एट आ गया, ठीक है, कोई भी नंबर आ सकता है, उसको हमने एल से डिनोट किया। तो इसको मैथमेटिकल रिटन फॉर्म में हम ऐसे लिखेंगे, लिमिट, इसको पढ़ेंगे कैसे, रीड कैसे करेंगे, limit of function f of x as x approaches to a is L, ठीक है, इसको इस तरह से पढ़ेंगे। पेज नंबर सेवनटीन के पे इसकी डेफिनेशन दी हुई है, आप वहां से इसको फर्दर पढ़ सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे theorems on limits of function. तो अब हम थ्योरम्स की बात करते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे theorems on limits of functions. सबसे पहले थ्योरम नंबर वन में कहता है sum of two functions, limit दी गई है दो फंक्शंस की, तो आपने सिंपल क्या करना है, लिमिट फर्स्ट फंक्शन अलग लिख लेंगे और सेकंड फंक्शन की लिमिट अलग लिख लेंगे। इसी तरह डिफरेंस ऑफ टू फंक्शंस है जिसमें आ, मतलब माइनस किया गया, सब्ट्रैक्शन की गई है, तो सिंपल आप यहाँ पे भी लिमिट क्या करेंगे, पहले फंक्शन के ऊपर अलग से माइनस सेकंड के ऊपर अलग से अप्लाई कर देंगे। थर्ड थ्योरम में कहता है if k is any real number, यहाँ पे के अगर कोई रियल नंबर आ जाता है तो उसको क्या करना है, सिंपल आपने शुरू पे लिख देना। इसकी अगर एक एग्जाम्पल मैं लिख देता हूँ आपको, x approaches to two three x, तो आपने सिंपल क्या करना है, थ्री शुरू पे लिख देना है और यहाँ पे x approaches to two x लिख देना है, ठीक है, और उसकी जगह पे आप लिमिट अप्लाई करेंगे तो सिक्स आंसर आ जाएगा। इसी तरह प्रोडक्ट ऑफ फंक्शंस है, इसमें आपने क्या करना है, लिमिट फंक्शंस के साथ अलग अलग लिख देनी है। लिमिट यहाँ पे अलग अलग लिख दी फंक्शंस के साथ और उसके बाद आगे फर्दर इसको अप्लाई करके सॉल्व करेंगे। थ्योरम नंबर फाइव है क्वोशेंट ऑफ फंक्शंस। अगर कोई से दो फंक्शन, मतलब कोई भी फंक्शन अगर डिवाइड किए गए हों, क्वोशेंट की फॉर्म में लिखे गए हों, तो आपने लिमिट अलग अलग लिख देनी है, ऊपर अलग लिख देंगे लिमिट, नीचे अलग लिख देंगे लिमिट, ठीक है, अप्लाई कर देंगे, आगे सॉल्व करना है। थ्योरम नंबर सिक्स में कहता है limit of f of x exponent n है वेयर एन इज इंटीजर, मतलब अगर फंक्शन की कोई पावर दी गई हो तो आपने उसको लिमिट को भी पावर के अंदर ले जाना है, ठीक है, वो लिमिट जो पावर होगी वो लिमिट की भी होगी, ये लिमिट एक्सपोनेंट के अंदर आ जाएगी। ये छह थ्योरम से इनको आप लोगों ने अच्छे तरीके से करना है, और क्योंकि क्वेश्चन नंबर वन में उसने क्वेश्चन ही ये दिया हुआ है कि आप थ्योरम्स को यूज़ करके तो क्वेश्चंस को सॉल्व करें।
अब हम डिस्कस करेंगे Limit at infinity. देखिए ये हमारे पास एक रियल लाइन दी गई है, इसमें हमें पता है कि यहाँ पे ज़ीरो है, ज़ीरो के एक साइड पे पॉजिटिव नंबर्स होते हैं और एक साइड पे नेगेटिव नंबर्स होते हैं। राइट साइड पे हम पॉजिटिव नंबर्स को लेते हैं और ये कंटिन्यू है, कहाँ तक जाएगी, हम इसको कहते हैं कि ये प्लस infinity तक और ये माइनस infinity तक जाएगी, ठीक है। तो जो रियल नंबर होते हैं बेसिकली वो क्या होते हैं, वो यही होते हैं minus infinity to plus infinity, ठीक है। ये डोमेन रेंज में भी हमने डिस्कस किया था। तो रियल नंबर हमारे पास यही है, ज़ीरो से मतलब अगर हम राइट साइड पे जाएंगे तो वो प्लस infinity तक जाएगी और अगर हम लेफ्ट साइड पे जाएंगे तो माइनस infinity तक जाएगी। फ़र्ज़ करें हमारे पास ये Limit दी गई है, limit x approaches to plus infinity one over x equal to, देखिए आप इसमें Limit अप्लाई करें तो जब Limit अप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ज़ीरो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो याद रखना है आपने वन ओवर infinity हमेशा ज़ीरो होता है, वन ओवर infinity ज़ीरो, और अगर आप ज़ीरो को यहाँ पे ले आएँ तो ये infinity के इक्वल होगा। इसी तरह अगर आप माइनस infinity की बात करें, limit x approaches to minus infinity, तो जिस तरह देखिए यहाँ पे हम जैसे जैसे वैल्यू इंक्रीज़ करते जा रहे हैं तो वैसे वैसे आंसर डिक्रीज़ कर रहा था ज़ीरो की तरह। इसी तरह माइनस में भी सेम ऐसे ही होता है कि इसका जो आंसर होगा वन ओवर एक्स, इसका आंसर भी क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा, इन्फि ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपने दो बातें याद रखनी है कि जब Limit कोई function डिनोमिनेटर में Limit अप्लाई करें, वो प्लस हो या माइनस infinity हो, तो वो ज़ीरो को ज़ीरो के इक्वल होगा, ठीक है ना। हमारे पास एक थ्योरम दिया हुआ है, let p be a positive rational number, if x raise to p is defined then limit x approaches to plus infinity a over x p equal. मतलब यहाँ पे ये बताने का सिंपल से वे मैं आपको बता देता हूँ, अगर हमारे पास नॉमिनेटर में कोई कांस्टेंट आ जाए तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसका आंसर ज़ीरो ही आएगा। जैसे यहाँ पे ज़ीरो वैल्यू आई थी, जैसे वन टू थ्री फोर कुछ भी कांस्टेंट आ जाए प्लस माइनस में तो उसका आंसर भी ज़ीरो ही आएगा, ठीक है। ए कोई भी एक रियल नंबर है, वो प्लस भी हो सकता है, वो माइनस भी हो सकता है, इसको आपने याद रखना अच्छे तरीके से। हम एक एग्जाम्पल यहाँ पे डिस्कस करेंगे जिसमें लिखा हुआ है जी x approaches to plus infinity. अगर हमारे पास Limit infinity को अप्रोच करे तो हम क्या करेंगे। एक्सरसाइज में हमारे पास सारी की सारी जो Limits हैं वो किसी स्पेसिफिक नंबर को ही अप्रोच करती हैं। Limit वाले क्वेश्चंस हमारी एक्सरसाइज में नहीं है, सिर्फ कुछ Examples दी हैं, ये आपको नेक्स्ट जाके यूनिवर्सिटी में इस तरह के क्वेश्चंस आया करेंगे, तो इसलिए एक दो Examples मैं इसकी करवा देता हूँ। देखें हमारे पास जब ये infinity को Limit अप्रोच करती है ना, तो डिनोमिनेटर में जो मैक्सिमम पावर होती है उससे आपने ऊपर वाली वैल्यू और नीचे वाली वैल्यू को डिवाइड कर देना है, ठीक है। अब लिखें यहाँ पे मैक्सिमम पावर हमारे पास क्या है, एक्स क्यूब है। अब लिखें डिवाइडिंग बाय, डिवाइडिंग ऐसे लिख लें अप एंड डाउन, by x cube. जब इसको आप डिवाइड करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि यहाँ से एक्स क्यूब कॉमन लें, इधर से भी एक्स क्यूब कॉमन लें, उनको कट कर दें और यहाँ पे जो वैल्यूज़ बच जाएंगी उसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो मैं फ़िलहाल इसको डिवाइड करता हूँ, इसको आप एक्स क्यूब से डिवाइड करेंगे तो याद आएगा एक्स फाइव एक्स माइनस, इसको डिवाइड करेंगे तो याद आएगा टेन ओवर एक्स, इसको करेंगे तो वन ओवर एक्स क्यूब आ जाएगा। इसी तरह इसको करेंगे तो याद आएगा minus three plus ten over x plus fifty over x cube. देखिए हमने अभी अभी पढ़ा था कि लिमिट जब भी आती है, जब Limit infinity को अप्रोच करती है, यहाँ पे अभी हमने पढ़ा था, तो आप वन ओवर एक्स मतलब फंक्शन को डिनोमिनेटर में बना लें, जब लिमिट अप्लाई करेंगे तो वो ज़ीरो आ जाएगा। आपने कोशिश करनी है कि हमारे पास जो फंक्शन बने, जब लिमिट अप्रोच करती है infinity को, तो हमारे पास जो फंक्शन बनता है वो, अ, वन ओवर मतलब डिनोमिनेटर में फंक्शन बनना चाहिए एक्स की वैल्यू। वहाँ पे जब वैल्यू पुट करेंगे तो आंसर इजीली ज़ीरो आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जब मैं लिमिट अप्लाई करूँगा तो ये क्या आ जाएगा, यहाँ पे जब मैं लिखूँगा तो ये आ जाएगा five into infinity minus ten over infinity, ये हमारे पास वैल्यूज़ आ जाएंगी। ये infinity को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई डिवाइड करें तो आंसर infinity ही आता है। बाकी ये सब के नीचे जिनमें डिनोमिनेटर में infinity है ये ज़ीरो हो जाएंगे, तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा infinity. ठीक है, ये एग्जाम्पल थी प्लस infinity को जब अप्रोच करती है उसके लिए। अब हम एक एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे जिसमें, अ, एक्स माइनस infinity को अप्रोच करेगा। ठीक है, मैं इसका क्वेश्चन लिख लूँ फिर मैं आपको करवाता हूँ। नेक्स्ट जो हमारी एग्जाम्पल है वो दी हुई है जी, ये एग्जाम्पल मैंने लिखी है, साथ मैंने रियल लाइन शो की है, उसकी भी बात करते हैं। क्वेश्चन में लिखा हुआ है जी x approaches to minus infinity. देखें आपने ज़ीरो से, ये ज़ीरो है, माइनस infinity का मतलब है कि ज़ीरो से माइनस की साइड पे आप लेफ्ट साइड पे चलना शुरू हो जाएं। ठीक है, इसमें कोई भी वैल्यू पॉजिटिव नहीं होगी। तो जब हम यहाँ पे माइनस infinity की बात करेंगे तो डिनोमिनेटर में सबसे बड़ी पावर जो सी वो एक्स फाइव है, तो फिर हम एक्स फाइव की बजाय लिखेंगे minus x whole five, minus x five. ये, ये माइनस शो करेगा कि आप माइनस infinity की तरफ जा रहे हैं, ये जो माइनस है ना ये शो करेगा आप माइनस infinity की तरफ जा रहे हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिख लें since x is less than zero so dividing up and down by minus x power five equal to minus x five. तो फिर हम लिखेंगे इसको limit x approaches to minus infinity जब मैं इसको डिवाइड करूँगा माइनस एक्स फाइव से तो ये आ जाएगा माइनस फोर ओवर एक्स, क्योंकि ये लेस छोटी पावर है ना, कट हो जाएगी, minus minus plus five over x square. इसी तरह इसको जब आप डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस थ्री माइनस, ये जो माइनस है ना ये वाला माइनस आ जाएगा two over x cube plus यहाँ पे भी माइनस आ जाएगा, माइनस लिख लेते हैं minus one over x five. अब आप इसमें Limit अप्लाई कर दें। जब आप Limit अप्लाई करेंगे जहाँ जहाँ पे मतलब डिनोमिनेटर में infinity हमने पढ़ा था कि वो ज़ीरो होता है, डायरेक्ट Limit अप्लाई करते हैं, plus zero over minus three minus zero minus zero, तो ये zero over minus three equal to zero, answer zero आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा, हमारा क्वेश्चन था, एक एग्जाम्पल थी, इसको भी आपने अच्छे तरीके से देखना है। इसके अलावा एक दो और examples हैं, उनको भी कर लेते हैं। अब हम बात करेंगे एग्जाम्पल नंबर फोर, पेज नंबर ट्वेंटी टू पे दी हुई है। ये सेम एग्जाम्पल है जी, सिर्फ फ़र्क इसमें minus infinity and plus infinity है। ठीक है, अब देखें डिनोमिनेटर में वैल्यू कौन सी है जो बड़ी, एक्स स्क्वायर, उसका मॉड दे दिया है, हम इसको लिखेंगे एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट। जब आप इसको ख़त्म करेंगे तो हमारे पास एक्स मॉड आ जाएगा और हम यहाँ पे चूज़ करेंगे माइनस एक्स की वैल्यू को। उसकी रीज़न ये है कि हम माइनस infinity की तरफ जा रहे हैं तो हमारे पास वैल्यू भी माइनस की ही आएगी। ठीक है ना, as x is less than zero. अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सेम एज एक्स मॉड और यहाँ पे फिर हम प्लस एक्स की बात करेंगे as x is greater than zero. ठीक है, ये सिर्फ थोड़ा सा मेन इसमें फ़र्क था minus x and plus x. बाकी क्वेश्चन खैर इतना डिफरेंट नहीं है, ईजी है बिल्कुल। हम लिखें Limit x minus infinity, आप डिवाइड कर दें ऊपर भी और नीचे भी माइनस एक्स के साथ, तो यहाँ पे बच जाएगा minus two over x, sign change हो जाएंगे और ये हमारे पास आ जाएगा three over x square plus four. इसमें Limit अप्लाई करें जी, ये आ जाएगा ज़ीरो, यहाँ पे सॉरी थ्री था, ये आ जाएगा, इसमें Limit अप्लाई करेंगे तो आ जाएगा zero plus three over zero plus four, तो ये थ्री ओवर टू आंसर आ जाएगा। अगर मैं इसकी बात करूं तो इसमें भी आप डिवाइड कर दें प्लस एक्स से ऊपर नीचे अप एंड डाउन, तो ये आ जाएगा Limit x approaches to zero, sorry infinity plus infinity. इसके बाद आप लिखें two over x minus three, इसमें साइन चेंज नहीं होंगे। अब Limit अप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा ज़ीरो माइनस थ्री, ये फोर बच जाएगा माइनस थ्री ओवर टू। तो देखिए इसमें आंसर ये आ गया प्लस में और ये माइनस में आ गया। ठीक है, ये हमारी एक्सरसाइज ये जो सी है examples और टॉपिक हमारा यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब हम इंशाल्लाह एक्सरसाइज 1.3 को डिस्कस करेंगे।
इसके कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं, वो हम एक्सरसाइज में डिस्कस करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि Limit में कौन सी वैल्यूज़ आएँ तो वो बैड होती है Limit के लिए, वो मैं एक्सरसाइज में ही आपसे डिस्कस करूंगा जब उस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। तो अब हम शुरू करेंगे 1.3 एक्सरसाइज, वो नेक्स्ट वीडियो में आप देख सकते हैं।